कि भारती जन्ता पार्टी की सरकार जब हिमाचल प्रदेश में थी माननी मुख्यमंत्री शीरी जैराम ठाकुर जी के नेतरितोग में केंदर सरकार की आयुश्मान भारत योजना की तरज पर हिमाचल प्रदेश में हिमकेर योजना की शुरुवात की गई थी इस योजना के त पूस्पितल में हिमके रियोजना का लाव लोगों को दिया जा रहा था जिसमें 141 जो वो निजी खेत्र के ऐस्पिटल करगते हैं क्योंकि हमारे सरकारी होस्पितल हमारी सरकारी व्यवस्ता वर्तवान मरीजहों की संख्या के साफ से नाकाफी है तो आप सरकारी हास्पिटल में जाएँ, डॉक्टर को दिखाने के लिए लम्बी लाइब, अल्टरासॉण के लिए लम्बी लिए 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 नसी इंजले के लिए मॉर। आपरेशन के लिए लंबी डेट, कैंसर के मरीजों को कीमो थेरपी के लिए लंबी डेट और अन्य तरहों के इलाज पाने के लिए भी जो हमारा सरकारी जो धांचा है वो वर्तमान स्थिती के हिसाब से कमजोर पड़ रहा था इसको ध्यान में रखते हुए पूरु सरकार ने यह निर्णे लिया कि हिमाचल के ऐसे नीजी हॉस्पिटल जो पातरता को पूरा करते हूं और मानकाओं के अधार पर पंजिक्रित हैं उन होस्पितालों में भी हिमकियर कार्ड की जो वैलिडिटी जो वो शुरू की जाए और ऐसी तरज पर आज दिन तक अनेकों प्राइब हॉस्पिटल ने हिमाचल के असंख्य लोगों को हिमका हिंकेर कार्ड योजना के थात स्वास्ते लाब दिया परंतु इस सरकार ने कुछ दिल पूर्व में जो वर्तमान सरकार ने जो तुगला की फ्रमान जारी करकर मीजी हस्तालों में हिंकियर कार्ड का लाब देने का बंद करने का जो फैसला किया है यह सरकार की सुवेजन हीमता को दर्शाता है सरकार की इमेचेवटी को दर्शाता है कि विना सोच विचार के सरकार में इस पर निरने ले लिया क्योंकि सरकार आर्थिक तंगी का आर्थिक बदहाली का यह बहाना हमेशे बनाती रही यहां पbharcock फोछना चाहता हूँ क्या हिमाचल के लोगों को जो हेंकिर काड के तहत जोस्वास के लाब मिल रहा था क्या वो मखारे जंडा पार्टी के हैं एक क्या हिमाचल के लोगों को उनके घरद्वार मूलभूत जुरूरत के अनुशार चिकित्सा सुविधा देना के सरकार की जिम्यवारी नहीं है। ये सरकार जब से बनी है तब से ये स्कूल, कॉलेज, हॉस्पिटल और दिकास कारियों पर ताला लगाती आई है और अब इसने एक कद्व आगे बढ़कर मरीजों को गरीबों को मिल रही उस स्वास्ते सुविधा पर विर कैंची चलाई है जिसका आने वाले समय में हिमाचल क जनता और भारती जनता पार्टी पुर्जोर विरोध कर रही है आने वाले समय में इसके जो परिणाम होंगे गरीब लोगों पर सबसे ज्यादा इसकी मार पड़ेगी क्योंकि आर्थिक तंगी की वज़े से गरीब लोगों को इलाज पाने के लिए हस्तालों के चकर काटने पड़ते हैं या प्राइवेट हॉस्पिटल में जाकर अपनी जमीन बेचकर अपने गहने बेचकर लोग इलाज कराते थे या इलाज से वल्चित रहते थे यह उन गरीब लोगों के प्रती बहुत बड़ा कुठारा घात है हम सरकार से आग्रह करते हैं अपने इस निरने प के लिए वरतमान सरकार ही जिम्मार होगी